नमस्कार, मैं हूँ लुभावना शर्मा और आप देख रहे हैं aawazindia news का खास प्रोग्राम।
जैसलमेर किले की स्थापना राजा रावल द्वारा की गई थी। ये शहर अपनी सुंदर हवेलियां, जैन मंदिर और किले के लिए दुनिया भर में जानी जाती है। इस कारण इसका नाम यूनेस्को में भी दर्ज है। इस किले को जिंदा किला भी कहा जाता है। टूरिस्ट का फेवरेट स्पॉट माना जाता है राजस्थान का ये किला। यहाँ हजारों बाहर के देश के टूरिस्ट घूमने आते हैं। वहीं इस साल कोरोना के चलते टूरिस्ट नहीं आ रहे। वहीं आपको बता दें कि राजस्थान में कई ऐसी जगह हैं जो अपनी विरासत के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। इसमें ही एक शहर जैसलमेर भी है। इसका नाम यूनेस्को में भी दर्ज है। लोगों का कहना है कि महाभारत युद्ध के दौरान भारी संख्या में यादव आकर इस शहर में बस गए थे। जैसलमेर का किला आज भी अपने पुराने रूप में ही मौजूद है। इसके पीछे का कारण है दुनिया भर के कई हवेलियों को होटल में बदल दिया गया है, लेकिन जैसलमेर का किला आज भी अपने पुराने रूप में ही मौजूद है। इस किले में चार हजार से भी ज्यादा लोग रहते हैं जो टूरिज्म के लिए अपना जीवन बिता रहे हैं। वहीं इस किले में एक हजार से भी ज्यादा लोग फ्री में रह रहे हैं। इन सभी लोगों को यहाँ रहने के लिए कोई किराया नहीं देना पड़ता। सेवादारों के वंशज यहाँ फ्री में रह रहे हैं। आप जानकर शायद हैरान हो गए होंगे, लेकिन ये सच है। इतिहासकारों का कहना है कि राजा रावल जैसल अपने सेवादारों के काम से काफी खुश थे। उन्होंने पंद्रह सौ फीट लंबा किला देने का उनसे वादा किया था। उस समय के बाद से उन सेवादारों के वंशज यहाँ पर फ्री में रह रहे हैं।
फिलहाल के लिए इस प्रोग्राम में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aawazindia news.